दोस्तों ये वीडियो में आज आप लोगों को ये Rechargeable LED Lamp को रिपेयर करके दिखाऊंगा। ये Rechargeable LED Lamp को रिचार्ज करने के लिए यहाँ पर मोबाइल जैक दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। ये मोबाइल चार्जर का जैक है। ये एलईडी लाइट ग्लो कर रहा है, रेड कलर का एलईडी लाइट। तो ये चार्जर लाइट चार्ज ले रहा है, लेकिन इस चार्जर लाइट में यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये जो regulator switch है ये यहाँ पर घुमाने से ये लाइट ब्लिंकिंग कर रहा है, ये अच्छी तरह से नहीं जल रहा है। आप लोग देख सकते हैं ये स्विच ख़राब हो गया है, आप लोग ध्यान से देखना है। अब मैं फिर से इसको घुमाऊंगा, आप लोग देख सकते हैं ये लाइट अच्छी तरह से नहीं जल रहा है, ये ब्लिंकिंग कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को इस वीडियो में रिपेयर करके दिखाऊंगा आप लोगों को ये regulator switch को। अब इस regulator switch को रिपेयर करने के लिए इसका ऊपर का जो ये नोक है इसको पहले खोलना होगा। अब मैं इसका ये ऊपर का नोक को खोल लेता हूँ। आप लोग देख सकते हैं ये फोलिम जैसा है। और उसके बाद इस एलईडी लाइट के यहाँ पर जो ये स्क्रू लगा है कवर में, इस स्क्रू को चारों तरफ से ऐसे फटाफट से खोल लेना होगा। अब मैं ये एक एक करके सारा स्क्रू को खोल लूँगा यहाँ पर। आप लोग वीडियो को देखते रहना। अभी आप लोग देख सकते हैं ये सारा तरफ मैंने एक एक करके ये स्क्रू को खोल लिया हूँ। और उसके बाद ये ऊपर के कवर को हटा देना है यहाँ से। अंदर देख सकते हैं इसका सारा कंपोनेंट्स। अभी आप लोग देख सकते हैं अंदर में ये बैटरी देख सकते हैं, यहाँ पर ये दो बैटरी लगा रहते हैं अंदर में फोर वोल्टेज का। और उसके बाद ये सोलर पैनल देख सकते हैं, ये लाइट सोलर से भी चार्ज लेता है। और यहाँ पर जो ये regulator switch है, इस regulator switch को यहाँ से खोलना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं फोर वोल्ट का दो लेड एसिड बैटरी दिया गया है। और उसके बाद ये regulator switch को रिपेयर करने के लिए ऊपर का ये पहले regulator switch की स्क्रू को खोलना होगा। आप लोग देख सकते हैं अंदर में ये regulator switch यहाँ पर ये देख सकते हैं। इसको खोलने के लिए ऊपर का जो ये स्क्रू है, इस स्क्रू को पहले खोलना होगा। अब मैं प्लायर की मदद से ये स्क्रू को पहले खोलूँगा यहाँ से। आप लोग वीडियो को देखते रहना। ये ख़राब रेगुलेटर को मैं बिना बदले ही इस पुराने रेगुलेटर को ही मैं रिपेयर करके दिखाऊंगा इस वीडियो में आप लोगों को। तो आप लोग वीडियो को देखते रहना। और ऊपर का ये स्क्रू को मैंने खोल लिया हूँ यहाँ से। और उसके बाद इस रेगुलेटर को यहाँ से बाहर निकाल लेना होगा। अब ये रेगुलेटर यहाँ से खोल गया है और उसके बाद यहाँ से बाहर निकाल लेना है। बाहर निकलने से यहाँ यहाँ तारों का कनेक्शन अच्छी तरह से ध्यान रखना है आप लोगों को। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये तीन कनेक्शन है। अभी आप लोगों को मैं ये फिर से यहाँ पर चालू करके दिखाऊंगा। आप लोग देख सकते हैं ये regulator switch घुमाने से ये एलईडी लाइट थोड़ा थोड़ा ब्लिंकिंग करके जल रहा है। ये regulator switch अच्छे से काम नहीं कर रहा है। अब इस regulator switch को रिपेयर करने के लिए इसका जो सर्किट है आप लोग देख सकते हैं, ये नीचे का सर्किट को खोलना होगा। खोलने से पहले ये तीनों तार को यहाँ से खोल लेना है। यहाँ पर तीन तार लगा है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर बीच वाला ये जो तार है ये डायड है, ये डायड के साथ एक कनेक्शन है, ये पॉजिटिव है बैटरी का। और उसके बाद येलो तार ये येलो लाइट के लिए है और ये सफ़ेद कलर का तार ये सफ़ेद वाला लाइट के लिए है, एलईडी लाइट के लिए। अब मैं तीनों तार को सोल्डर की मदद से यहाँ से खोल लूँगा।
आप लोगों को ध्यान रखना है यहाँ पर ये तार खोलने से कौन सा तार कहाँ पर लगा है, आप लोगों को भूल नहीं जाना है। और उसके बाद बीच का जो ये डायट का कनेक्शन है, ये पॉजिटिव, बैटरी का पॉजिटिव, इसको भी खोल लेना होगा। आप लोग देख सकते हैं ये regulator switch को मैंने यहाँ से खोल लिया हूँ। अब इसको रिपेयर करना होगा। आप लोग पहले देख ले इसको। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये तीन पॉइंट लगा है। अब इसको रिपेयर करने के लिए ऊपर का जो ये प्लास्टिक का देख रहे हैं, ये प्लास्टिक का हुक, इसको ब्लेड की मदद से इसको मैं काटूंगा यहाँ से। इसको काटने से ये सर्किट बाहर निकल जाएगा आसानी से। अब मैं चारों तरफ से एक एक करके ये इसको काटूंगा, ये प्लास्टिक की हुक को यहाँ से। एक को मैंने काट लिया है और ये दूसरे को भी काट लेते हैं। ये इसको भी काटना होगा। अब ये काट लिया हूँ मैंने, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद ये सर्किट को बाहर निकाल लेना है। बाहर निकालने के लिए ये स्क्रू ड्राइवर को ऐसे अंदर डाल देना है और उसके बाद इसको ऊपर उठा देना है, ऐसे आसानी से बाहर निकल जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं ये सर्किट को मैंने ये स्विच से अलग कर लिया हुआ। आप लोग देख सकते हैं इस सर्किट में जो यहाँ पर ये जो पॉइंट देख रहे हैं यहाँ पर ये ये दोनों ही इस सर्किट में ज्वाइन हो जाता है। तो अब ये regulator switch में यहाँ से करंट बाईपास होता है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक बीच में लगा रहता है और ये एक किनारे में लगा रहता है। ये दो, ये जो कॉपर का दो देख रहे हैं ये। अब इसको रिपेयर करने के लिए यहाँ पर ये जो देख रहे हैं ये सर्किट, इस सर्किट को यहाँ से चारों तरफ से ऐसे ब्लेड की मदद से साफ कर लेना होगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये काला काला कार्बन जमा हो गया है, इसको अच्छी तरह से साफ कर लेना होगा। इसको साफ नहीं करने से यहाँ से करंट बाईपास अच्छी तरह से नहीं होगा। अब आप लोग देख सकते हैं ये सर्किट बहुत अच्छी तरह से चमक गया है। इसका सारा ऊपर का हिस्सा मैंने साफ कर लिया हो। और उसके बाद ये जो दो देख रहे हैं ये कॉपर का, इसको भी साफ कर लेना है ब्लेड की मदद से। अब मैंने इसको भी साफ कर लिया हो अच्छी तरह से, आप लोग देख सकते हैं। और ये भी अच्छी तरह से चमक गया है। और उसके बाद इस सर्किट को यहाँ पर फिर से यहाँ पर लगा देना है आप लोगों को। अब ये रेगुलेटर अच्छी तरह से काम करेगा। इस सर्किट को यहाँ पर ऐसे फिट फिर से यहाँ पर फिट कर लेना है चारों तरफ से ऐसे दबा के। और उसके बाद ये जो देख रहे हैं ये प्लास्टिक का सार हुक, इसके ऊपर मैं ग्लू यूज़ करूँगा, प्लास्टिक की ग्लू। आप लोग यहाँ पर फेविक्विक ग्लू भी यूज़ कर सकते हैं, मैं ये वाला ग्लू यूज़ करूँगा प्लास्टिक का। अब यहाँ पर ये चारों तरफ मैंने ये ग्लू का लगा दिया हूँ। अब इसको सूखने सूखने देना होगा थोड़ी देर और उसके बाद इसको फिर से यहाँ पर फिट कर लूँगा मैं। थोड़ी देर के बाद ये regulator switch सूख गया है, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद इस regulator switch को यहाँ पर फिर से फिट करके दिखाऊंगा आप लोगों को मैं। अब इसका ये जो तीन तार है यहाँ पर तीन कनेक्शन, इस तीनों तार को यहाँ पर कनेक्शन करूँगा मैं। आप लोग वीडियो को देखते रहना। ये एलईडी लाइट को आप लोगों को पूरा रिपेयर करके दिखाऊंगा मैं। अब ये जो सफ़ेद वाला तार है, इस सफ़ेद वाले तार को यहाँ पर पहले कनेक्शन करना होगा और उसके बाद ये डायट को, डायट को ये बीच वाला ये पॉइंट पर यहाँ पर सोल्डर करना होगा पहले। अब मैं ये डायट को यहाँ पर सोल्डर करूँगा, ये बैटरी का पॉजिटिव है। और उसके बाद ये सफ़ेद ये जो सफ़ेद वाला तार है, इस तार को किनारे में ये फर्स्ट वाला पॉइंट पर यहाँ पर सोल्डर कर देना होगा यहाँ पर।
यहाँ पर जो ये छोटे वाला पॉइंट देख रहे हैं आप लोग, ये तार सोल्डर हो गया है। और उसके बाद ये जो सफ़ेद वाला तार है, इस तार को यहाँ पर लास्ट में यहाँ पर सोल्डर करूँगा मैं। आप लोग भी इस वीडियो को देख के ये regulator switch को आसानी से रिपेयर कर सकते हो। आप लोगों को ज़रा सा भी ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। अब मैं यहाँ पर फिर से इस हॉल में यहाँ पर इस regulator switch को यहाँ पर डाल दूँगा और उसके बाद पीछे की तरफ में यहाँ पर स्क्रू को लगा दूँगा। अब ये रेगुलेटर पूरा रिपेयर हो गया है और उसके बाद यहाँ पर ऊपर में ये स्क्रू को लगा दूंगा यहाँ पर ऐसे, और ये स्क्रू को टाइट कर देना होगा प्लायर की मदद से। अब मैं चारों तरफ से इसको टाइट करूँगा ऐसे प्लायर की मदद से। अब ये regulator switch पूरा फिट हो गया है। अब मैं आप लोगों को इसको चेक करके दिखाऊंगा। अभी आप लोग देख सकते हैं ये लाइट ब्लिंकिंग नहीं कर रहा है, अच्छी तरह से जल रहा है। तो आप लोगों को मैंने इस regulator switch को पूरा रिपेयर करके दिखा दिया हुआ। आप लोग देख सकते हैं ये लाइट ब्लिंकिंग नहीं कर रहा था। और उसके बाद इसे यहाँ पर चार्जर को लगा के चेक करते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लाइट चार्ज ले रहा था। ये लाइट पूरा रिपेयर होने के बाद इसका जो ये सारा कंपोनेंट्स है इसको एक एक करके यहाँ पर फिट करूँगा मैं। आप लोग वीडियो को देखते रहना। पहले ये प्लास्टिक का सिमनी को मैंने लगा दिया हूँ और उसके बाद ये बैटरी के ढक्कन को यहाँ पर लगा दिया हूँ। और उसके बाद ऊपर का ये कवर को यहाँ पर ऐसे सारा तरफ से फिट कर लेना है अच्छी तरह से। और आगे की तरफ ये जो सोलर का तार है इसको यहाँ पर अंदर डाल के सोलर को यहाँ पर फिट कर लेना है ऐसे। अब मैं सारा तरफ पर यहाँ पर ये स्क्रू को लगा दूंगा। ये जो स्क्रू देख रहे हैं स्क्रू को एक एक करके यहाँ पर टाइट करूँगा मैं। ये स्क्रू यहाँ पर टाइट हो गया है। और उसके बाद ऊपर का जो ये हैंडल है इस हैंडल को यहाँ पर ऐसे लगा देना है। अभी आप लोगों को मैंने ये एलईडी लाइट लाइट को पूरा रिपेयर करके दिखा दिया हुआ। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को भी Subscribe कर लेना।